NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ चर्चा करेंगे Covid-19 का विस्तार देश में कैसे हो रहा है और उसके बारे में हम थोड़ा बारीकी से देखना चाहेंगे किन स्टेट्स में, किन प्रांतों में इसका फैलाव इस वक्त ज्यादा है और किन शहरों में इनका इसका फैलाव ज्यादा है। पहले देखते हैं कि देश का हालत क्या है। इस वक्त इकतीस हजार से ज्यादा लोग Covid-19 के शिकार है, एक हजार से ऊपर की मौत हो चुकी है। पर इसमें खासियत यह है कि साठ फीसदी जो इस वक्त Covid-19 से बीमार हैं वो सिर्फ चार प्रांतों में है, महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली और मध्य प्रदेश। इन चार प्रांतों में सबसे ज्यादा इस वक्त इस बीमारी के शिकार हमको देखने को मिल रहा है। पचहत्तर प्रतिशत मौत भी इन चार स्टेट्स में से हुआ है। तो अब देखते हैं कि इन स्टेट्स में क्या हालत है और क्यों इस रफ्तार से इन जगहों पे बढ़ोतरी हो रही है। आइए देखते हैं हमारे सामने जो चार्ट है ये है जो जिसको कहते हैं कि ज्यादा इन्फेक्टेड जो स्टेट्स है उनकी चार्ट है, उसको हम पहले देखते हैं। हम इस चार्ट को देखते हैं जिसमें हम जो सौ लोग कब बीमार हुए थे उसको एक ही डेट पे ले आए हैं। महाराष्ट्र के जो सौ की बीमारी थी उसको बेस मान के। इसका मतलब है कि महाराष्ट्र इस चार्ट में पहला स्टेट है जिसपे सौ लोग बीमार हुए थे और इसके बाद महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश ऐसे प्रांत है जो कि इस चार्ट में भी आपको हमने दिखा दिखा रहे हैं, इस चार्ट को आपको दिखा रहे हैं। तो इसमें महाराष्ट्र में जो पहले नंबर्स बढ़ रहे थे वो अभी भी उनकी उस नंबर्स बढ़े हुए हैं। वो इस वक्त अगर आप चार्ट को देखें करीब नौ हजार लोग से ऊपर महाराष्ट्र में बीमार हैं, पर इस वक्त गुजरात की संख्या भी काफी तेजी से बढ़ रहा है। वहां पर करीब चार हजार के लगभग, तीस हजार साढ़े सात सौ के लगभग लोग बीमार हैं और उसके साथ साथ दिल्ली भी तीन हजार तीन सौ और जो हमने आपको कहा था मध्य प्रदेश ये भी दो हजार तीन सौ सत्तासी, लगभग चौबीस सौ लोग इस पे बीमार हैं। ये सब जो है आज के तारीख पे अगर हम देखें तो साठ फीसदी बीमारी इस वक्त हमारे इन चार प्रांतों में है।
<clears throat> खासियत यह है कि अगर चार्ट्स की अब रफ्तार देखें तो देखेंगे हिंदुस्तान की, भारतवर्ष की पूरे इकतीस हजार की जो संख्या है तो उसमें थोड़ी सी कर्व जो कहते हैं फ्लैट होने की नजर आ रहा था, देखने में नजर आ रहा है कि थोड़ी सी इस पे फ्लैटनिंग हुई है। पर इन चार, चार प्रांतों को देखेंगे तो लगता है कि इसमें अभी भी 10-12 दिन में इनका डबलिंग बरकरार है। तो अगर 10-12 दिन में इनका डबलिंग बरकरार है, इसका मतलब है कि इनका संख्या अभी भी काफी तेजी से बढ़ेगा। दिल्ली इसमें से थोड़ा कम तेजी से बढ़ रहा है। दिल्ली की बढ़ोतरी अगर देखें तो लग रहा है कि करीब 12 से 14 दिन में डबलिंग हो रहा है, <clears throat> जबकि दूसरे प्रांत करीब 8 से 10 दिन के अंदर डबल हो रहे हैं। इससे लगता है कि किस जगह पे कितनी तेजी से बीमारी अभी भी फैल रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बहुत ज्यादा खतरनाक स्थिति है, क्योंकि अभी भी हमारा संख्या बहुत ज्यादा हाई नहीं है, बहुत ज्यादा नहीं है, पर इससे हमें संतुष्टि नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम लॉकडाउन से गुजर रहे हैं। लॉकडाउन की थोड़ी शिथिलता की बात हो रही है मई तीन, मई तीन से, और जिन प्रांतों में अभी भी फैलाव है उन उस पर भी हमें गौर से देखना पड़ेगा कहाँ कितना फैलाव वहां पर है। इसको आपको ले चलते हैं और एक चार्ट हमारे पास जो है वो ये है कि किन शहरों में इसका फैलाव ज्यादा है। तो अगर हम देखें इन चार सिर्फ प्रांतों में जहां पर मैंने कहा कि 60% भारतवर्ष की बीमारी वहां पर है, तो यहाँ पर देखेंगे और एक स्थिति यह है कि यहाँ पर जो शहर है, दिल्ली में तो खैर होना ही था क्योंकि दिल्ली पूरी शहर ही एक हिसाब से है, पर गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में एक चीज हम देख रहे हैं, ये बीमारी भी तीन शहर में खास तौर से सीमित है इस वक्त। गुजरात में अहमदाबाद में, मध्य प्रदेश में इंदौर में और महाराष्ट्र में ये मुंबई शहर में। मुंबई शहर में खैर होना आश्चर्य की बात नहीं है क्योंकि ये बहुत बड़ा शहर है, इस पे काफी घनी, घने बस्ती है, लोग काफी डेंस पॉपुलेशन जिसे कहते हैं उस पे उसके तरफ रहते हैं, और धारावी जैसी जगहों पे अगर फैलता है तो फिजिकल डिस्टेंसिंग की जो बात हो रही थी लॉकडाउन में इतना माने नहीं रखता, लोग बहुत नजदीकी तौर पे रहते हैं और इसीलिए वहां ये बीमारी फैलना आश्चर्य की बात नहीं है। पर अगर देखें गुजरात में तो अब देख सकते हैं इसमें करीब 80 प्रतिशत लोग गुजरात में सिर्फ अहमदाबाद शहर में बीमार है। क्यों? ये इसका जवाब देना मुश्किल है, क्योंकि जब तक अच्छी तरह छानबीन नहीं होगी तब तक पता करना कहाँ से कैसे हुआ है। पर अगर कोई मेजर इवेंट्स होता है किसी शहर में, जैसे गुजरात में ट्रंप के आने के दौर हुआ था, मोटेरा स्टेडियम में एक लाख लोग आए थे, वहाँ के ट्रंप के लिए सड़कों पे काफी लोग थे, तो उसमें फिजिकल डिस्टेंसिंग की अभाव होती है, उससे बाद में असर पड़ सकता है इस तरह की फैलाव होने का। मैं ये नहीं कह रहा हूँ इससे हुआ है, पर जैसे बार्सिलोना, अच्छा स्पेन में हमने देखा था, इटली में देखा था, एक फुटबॉल मैच के वजह से दोनों जगहों पे काफी तेजी से Covid-19 फैला था। तो इसीलिए ऐसे इवेंट्स को देखना पड़ेगा जहां पे काफी लोग इकट्ठा होते हैं और उसमें फैला होने की संभावना बढ़ता है। बनस्पत और एक चीज हमको देखना है कि गुजरात में टेस्टिंग पहले काफी कम रहा था और इसीलिए वहां, वहां पर एक हमें संदेह था, हमने पहले भी जिक्र किया था कि गुजरात में Covid-19 की फैलाव हो सकती है, इसके बारे में अंदाजा इसीलिए नहीं हो रहा है, वहां टेस्टिंग इतनी हुई नहीं। मध्य प्रदेश में आते हैं, अगर मध्य प्रदेश के हाल देखें तो आप देखेंगे मध्य प्रदेश पे खास जो चीज है अभी वो यह है कि मध्य प्रदेश में इंदौर शहर में फैलाव सबसे ज्यादा है। मध्य प्रदेश में 75% बीमार जो लोग हैं वो सिर्फ एक शहर इंदौर में है। और सबसे जो खतरनाक बात है इंदौर के लिए ये है कि अगर टेस्टिंग होता है 5 लोग तो उसमें से एक लोग Covid-19 के बीमार मिलते हैं। ये इसीलिए खतरनाक है कि अगर दूसरे प्रांतों में देखें, आके भारतवर्ष के स्तर पर देखें, तो हमारे यहाँ पर करीब करीब 20 लोगों की जब हम टेस्ट करते हैं, एक उसमें से Covid-19 शनाख्त होता है। यहाँ पर टेस्टिंग 5 में से एक अगर शनाख्त होता है कि Covid-19 की बीमार है, तो ये लगता है कि इसमें हमें सोचना पड़ेगा कि इसकी फैलाव शायद इंदौर, इंदौर शहर में काफी ज्यादा इस वक्त है, इसीलिए 5 लोग में से एक बीमार मिल रहे हैं, जबकि दूसरे प्रांतों में 20 या 25 टेस्ट में एक टेस्ट से एक लगता है, उसमें से एक ही निकलता है जो Covid-19 के शिकार है। तो इसीलिए इंदौर शहर की स्थिति काफी नाजुक है और उसको कितनी तेजी से उस पर काबू पा सकते हैं वो देखना पड़ेगा हमें। वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो कह रहे हैं कि हमारा इसीलिए ज्यादा है क्योंकि हॉटस्पॉट्स को हम अभी देख रहे हैं इसीलिए, पर हॉटस्पॉट्स हर शहर में जहां पर ये बीमारी फैली है वहां पर हॉटस्पॉट्स की टेस्टिंग हो रही है। तो अभी भी इंदौर का फिगर्स हमें लगता है कि काफी ऊंचा है और इसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा। तो ये हुई आज की हालात।
आपको हमने बताया कि कैसे इस वक्त Covid-19 की बीमारी फैल रही है और उसके साथ साथ हमारी निगरानी किन प्रांतों पे होनी चाहिए। अभी भी कुछ प्रांतों में टेस्टिंग कम है, उन प्रांतों में भी हमें नजर रखना पड़ेगा, जैसे पश्चिम बंगाल है, दूसरे स्टेट्स भी है जहां पर टेस्टिंग कम हो रही है, उन पे भी हमें निगरानी रखनी पड़ेगी कि वहां पर सडनली जब टेस्टिंग बड़े पैमाने पर होती है क्या तेजी से फिगर्स बढ़ते हैं, जैसे हमने बढ़ते गुजरात में देखा, <clears throat> अब जो है मध्य प्रदेश और इंदौर में देखा। अभी बढ़ोतरी को देखते हुए उत्तर प्रदेश, राजस्थान पे भी हमें निगरानी रखनी पड़ेगी, वहां पर भी कुछ हद तक इसकी फैलाव देखने को मिल रहा है, पर अभी तक इन चार स्टेट्स पे हमारा नजर खास तौर से रहना चाहिए और इस पे भी चार शहरों पे जहां पर हमने देखा है कि Covid-19 काफी तेजी से बढ़ रहा है। दिल्ली और मुंबई, ये इस पे अंदा, हमें अंदाजा था कि यहाँ पर बढ़ेगी, पर इंदौर और अहमदाबाद में जो बढ़ोतरी हो रही है इसीलिए हमें थोड़ी सी चिंता है कि क्यों हुआ, कैसे हुआ और उस पर हम कैसे काबू पा सकते हैं जल्दी ही। आज के लिए इतना ही, देखते रहिएगा NewsClick।